नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं सठी हलचल मैं हूँ आपके साथ अशुक चोपड़ा मचली खाने के शुकीन लोगों के लिए बुरी खबर आई है क्योंकि मतस्य विभाग हिमाचल दोरा भाकड़ा डैम के पीछे बनी बिशाल गोबिन सागर जील सहित अन्या जालशायों से मचली के शिकार के लिए आज से आने वाले दो महीनों के लिए पूरन तोर पर दिवंद लगाया गया है और इस दो महीने के दोरान मचली के शिकार पर पूरी तरह रोक रहेगी रिपू कोली ने कहा कि हलाकी पहले प्रजनन काल एक जून से एक अगस्त तक माना जाता था लेकिन मोसम में आए बदलाव के कारण बीते कुछ बरसों से 15 जून से 15 अगस्त तक किया गया है और इस दोरान दो महीने पूरी तरह चुटी मनाई जाएगी और मचली खाने के शिकीनों को अब ताजी मचली 15 अगस्त के बाद ही मिलेगी क्या कहा सड़ी अलचल से बात करते मचली के कारोवारी रिपू कोली ने आप भी सुने मेरा नाम रिपू कोली है जी मैं कोली फिश ओनर तो तड़े चैनल दा सुआगत करता जड़े दो मीनिली बांध हुं दिया एए फिश दा ब्रीडिंग पिरेड हुंदा है तो ए हमाचल गवर्मेंट में रूल कर दे हुआ है कि दो मीनिली बांध करनी है फिश पहला ए रू साल थो नहीं पंदरा जून तो लेके पंदरा अगस्ता क्लो सीजन हुंदा है हमाचल ची बिलकुल फिश बैन हुंदी है तुसी उत्ते शिकार भी नी कर सकते ते तुसी वेच भी नी सकते ए ते विचले द्रयाज़े पंजाब दिनी रभो ने एना चिक मीनल लोगे बांध जड़ी ज्यादा मशूर पर जाती है है सिल्वर कार्प कतला सिंगाडा ते रहू ज्यादा तर सिल्वर ही हो गई सर अगला टेस जड़ा खुल दे सीजन देविच तानों हार एक वराइटी मिल जाएगी जदो 15 गस फिश खुलेगी वहार एक वराइटी मिल जाएगी इवन की पाखड़ देविच दस पंदरा वराइटी है और जड़े पंदरा ने जदो फिश शुरू हुं दिया हुदो हर एक वराइटी आं दिया है सरे जड़ा काम में लॉस्ता हुं देए बट एट सा पार्ट ऑफ बिजनस शुरू तो ही चीज दे हैप्चिल हो चुके हैं कि दो म मच्छी दे कंपरेटिव करोंगे ता इस तो वदिया नौनवच कोई भी विनी है एदे सारे फैदे ही फैदे है तान्नों डक्तर को जान दी लोडनी पैनी जे तुसी खानने हो इन्हों तुसी अपनी में डाइट दे विच रखो एदे तान्नों बैनिफिट सी होंगे जे क कोई जिम जानदा है या कोई अरोबिक्स कर दा या कोई विक से भी तरह दी अपना काम कर दा ओदे विच एदास एक तता डस्टैमीना बांदी है एक तान दवाईयां तो दू रख दी है पो रहता डी सिकिंद विच वड़ा गलो आन दा ता डवाल काले रहन देने तुसी स अवेरस नहीं है कि हले माचल चता है बट थू आउर दा पंजाब क्योंकि यसी बॉर्डर ते बैठे है उत्ते अनि अवेरस नहीं है तो लोग की आ जान देने उन चुटे हैं बच्चे नों उननने को मना जाना तो आके उनननों ना फिश मिल लिए ना उननों फिशिंग कर आते हुए कहा कि मचली के प्रिजिनन काल के दुरान अगर कोई मचली का शिकार करता पकड़ा गया तो उसके खलाब कारवाई होगी इसके लिए विभाग की और से विशेष टीमों का गठन करने के अलावा उडन दस्ते भी गठित किये गए हैं जो मचली के अवैद शिकार करने वालों पर कड़ी निगरानी रखेंगे और इस दो महीने को दुरान अगर कोई मचली का आवैज शिकार करता पकड़ा गया तो उसके खलाब मामला दर्ज किया जाएगा और नौन बेलेबल अफेंस होने के कारण तीन वर्ष की सजा के साथ भारी भरकम जुर्माने का भी परभदान है क्या का है माचल मतस्या विभाग के डिरेक्टर सत्पाल महता ने आप भी सुनें मतस्या विभाग के विभाग में यह जो मा का बंद सीजन प्रजिनन काभ जिसको कहते हैं हम आज से हमने नगू कर गिया है और इसके दुरान जो हमारे अलग लग जलाशियों में जो हमारे समानिया जल हैं सभी में यह मतस्या अठीट पर पूर्म पूर उन लूप सिर्फ प्रतिवंद रहेगा और हमने जैसे जलाशिया हैं तो उसमें हमारे विभिन जलाशियों में कैंप्स गरा लगाए हुए हमने हमने उडन दस्ते भी उसमें गठित किये हुए हैं जैसे कि पॉंग जला से बड़ा जलाशिया है जिसमें हमारे में लगाए हुए और उसमें दिल्ग्राज हमेरे बहां पे टेंटों में कर्मचारी गस्त करते हैं इसकी किसी भी परकार किया बैद मतस्या फेट नौ इसी परकार गोविन सागर में भी हमेरे यहां टेंट्स भी लगाए हैं और एक पर्टिकुलर स्थान से जो है वह हमेशा इनकी छुटियां भी प्रती बंदीत हैं यह दो माह में हमारे करबचारी परिस्तित्रियों में ही केवल कुल को आवकास मिलता है द्रवाइस दो महीं में दिन रात जुटी करनी पड़ती हैं जिससे कि मचली का अवैद मतस्या खेट नौ और हमारा परजनन जो है हाँ इसमें ऐसा है कि कोई अगर अगर ऊज्रूप से मचली मारता हो पाया जाए या जैसे जाल से कोई मचली मारता हो पाया जाए तो यह एक नॉन caus में Оपैंस है और इसमें आजर्र रुपिय तक सिर अर पांच हजार रुप ए तक बंदार बनान शुर्णों हो भी है और जो उडन दस्ते बनाए गए हैं हमने वो पूरे उस रेजरवायर को जो है देखेंगे चाहे वो सडक मारक से भी जाएंगे और हमारे बोडर बोड के जरिये भी जो हैं वो कहीं पर भी छापा मार सकते हैं यह जो केम्प लगाए हैं उसके अलावा हमारा एक उडन दस्ता होता है वो हमेशा तर्थ पर रहता है इंची जहां से भी कोई ऐसी घटना या कोई ऐसी रिपोर्ट मिलती है वो तुरंथ वहां पर जाकरके उस अवैद महते से आखे रोप्थाम के लिए वो है वो परस्थाम करते हैं वहां पर जाके प्रॉपर एक्शन जो नियमा उनसार अजोली मार्किट में खुल गई है चश्मों की नई दुका बशिष्ट ऑप्टिकल यहां आपको मिलेंगे हर तरह के ब्रेंड़ेड चश्मे वो भी बजार से काफी कम दापर नजर के चश्मे लगवाने बालों की नजर पहले अति आधूनिक मशीनों से निशुलक जाच करने के उपरात आटोमेटिक मशीनों से त्यार चश्मा चंद मिंटों में ही उपलब करवाया जाता है तो एक बार सीवा का मोका अवश्य दे हमारा पता नोट करें बशिष्ट ऑप्टिकल नंगल संतोशगर मुख्य मार्ग निक्ट गोल्डन पैलस अजोली मोट जिला उन्ना हमारा फोन नमबर 99155-84190